Hello everyone to welcome to my channel. तो गाइस 8.4 का आज हमारा थर्ड पार्ट है ये, ठीक है। ये हमारा फिफ्थ क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। इससे पहले क्वेश्चन हो गया वो आप तो डेली वीडियो देखते होगे तो समझ में आ ही रहा होगा, ठीक है। तो गाइस इसमें ये क्वेश्चन दिया गया और ध्यान से सुनना, इसमें प्रूव करने के लिए बोला गया था, प्रूव क्वेश्चन करके, ठीक है। प्रूव में कभी भी हो जाएगा, इधर की जो इक्वेशन है ना वो इधर के इक्वल होना चाहिए, यानी प्रूव करना है L H S is equal to में आर एच एस हमारा सेम होना चाहिए, समझ में आई, ये प्रूव करना है। अब वो कैसे भी प्रूव करें हम, ठीक है, मतलब इधर का अगर सोल्यूशन लेना तो हमारा आंसर ये आना चाहिए, समझ में आया, या इधर का सोल्यूशन करें तो हमारा ये आंसर है, तभी हमारा L H S is equal to R H S होगा, अदरवाइज नहीं होगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एज इट इज लिख दिया, एज इट इज का मतलब सेम लिख दिया, ठीक है, वन अपॉन साइन थीटा। अब देखो गाइज एक चीज है, कॉसेक थीटा को क्या लिखते हैं, याद करो प्रीवियस में जाओ और दो तीन वीडियो पहले, तो 8.3 में मैंने बताया था कॉसेक को लिखते हैं वन अपॉन साइन, ठीक है, वन अपॉन साइन, ठीक है, टेन को लिखते हैं वन अपॉन कॉट, ठीक है, जो रिलेशन जिसके साथ बनाता है। फिर माइनस का साइन है तो माइनस आ गया, ठीक है। और कॉट, अब ये चीज बताने वाली बात है, मैंने कुछ पास इसमें फॉर्मूले नहीं बताया, फॉर्मूले in the sense cos upon sine theta, ये होता है टेन थीटा, ठीक है, और इसी का रेसिप्रोकल यानी उल्टा sine upon cos theta is equal to में कॉट थीटा, ठीक है। ये दो ये दो फॉर्मूले याद कर लो गाइस, ये दो फॉर्मूले मेरे को लिखवाना नहीं था, ये एक क्वेश्चन ज्यादातर क्वेश्चन में यूज नहीं होता, लेकिन ध्यान रखो ये क्वेश्चन यूज होता है बहुत, ठीक है, इसमें बहुत यूज होगा 8.4 में, ठीक है, याद हो गया। ये भी दो क्वेश्चन, तो अगर कहीं नोट्स बना रहे हो तो उसमें लिख देना फॉर्मूला एक जगह, ठीक है, ये चीज हो गई। अब बोलते हैं मैंने क्या बताया यहाँ पे, कॉट को क्या लिख सकते हैं, कॉट को हम लिख सकते हैं साइन थीटा अपन में कॉस थीटा, तो कॉट थीटा को क्या लिखा हमने, sine theta upon cos theta upon में साइन थीटा, ठीक है, होल स्क्वायर तो है ही, तो होल स्क्वायर है, ठीक है, समझ में आई। उसके बाद देखो, अब देखो वन अपॉन साइन, इन दोनों का एलसीएम लेंगे, sine theta sine theta same है तो साइन थीटा आएगा, ठीक है, साइन थीटा, और भिन्न जोड़ भिन्न घटा करने के बाद क्या आएगा, वन का वन ही रह जाएगा, जब कॉमन है तो वन ही रहेगा, और ये का ये उतर जाएगा, फिर होल स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। अब होल स्क्वायर का मतलब क्या है गाइस, मैंने क्या बताया कि इस पे भी स्क्वायर होगा और इस पे भी, तो वही करा मैंने, इस पे भी पर्सनली स्क्वायर है और इस पे भी स्क्वायर है, ठीक है, फिर इज इक्वल टू, यानी इसके बाद ये सोल्यूशन है, फिर इसके बाद ये सोल्यूशन है, ठीक है, ये हो गया। अब वन अपॉन कॉस स्क्वायर को लिख दिया, और साइन स्क्वायर का मतलब क्या होता है गाइस, गाइस मैंने अभी फॉर्मूला पढ़ाया था, तीन फॉर्मूले, ठीक है, तीन फॉर्मूले मैंने दिखाया था, देखो मैं दिखा देता हूँ, ये है तीन फॉर्मूला, ठीक है, देखो ये है ना तीन फॉर्मूले, वन टू थ्री, ये फॉर्मूले है। इसमें क्या पूछा गया, वन साइन साइन थीटा, ठीक है, साइन थीटा पूछा गया, साइन थीटा में ये कैसे आया वैल्यू, यही ना, तो साइन थीटा वाला फॉर्मूला निकालो, मान लो ये है साइन थीटा वाला, साइन थीटा वाला फॉर्मूला है, ठीक है। अब देखो साइन थीटा, साइन थीटा के लिए क्या करेंगे, मान लो साइन थीटा है, इसी चीज को ले लेते हैं ना गाइस, सिंपल सी बात, इसको समझा देना हूँ। जैसे यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा है ना, और इज इक्वल टू में वन है, ये प्लस में इधर जाके माइनस में हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा। अब क्या होगा, साइन थीटा निकालना है ना, साइन थीटा इसका मतलब one root one minus cos square theta, यही हुआ साइन थीटा का मतलब। अब आ जाते हैं यही चीज, अब बताओ साइन थीटा का मतलब क्या होगा, one one minus cos square theta होगा, कॉस स्क्वायर रूट नहीं होगा क्योंकि स्क्वायर इस पे लग गया ना गाइस, लग गया। तो साइन थीटा की जगह हम ये लिख सकते हैं। और रूट क्यों नहीं लगा रहे, क्योंकि यहाँ स्क्वायर था, स्क्वायर से रूट कट जाता है तो बचेगा यही ना, यही बचेगा ना। देखो गाइस मैं समझा ही दूँ, देखो ये साइन थीटा मैंने ये हो गया, ठीक है। अब होल स्क्वायर था, होल स्क्वायर था ना उसके ऊपर, सा, साइन, साइन थीटा का वैल्यू पूछा है ना, होल स्क्वायर था ना ऐसा। अब साइन थीटा की वैल्यू इतनी होती है, इस पे होल स्क्वायर, तो ये स्क्वायर इस रूट से कट गया, इस वाला तो स्क्वायर रहेगा ही ना, इसका रहेगा ही ना। तो अब ध्यान से देखो गाइस, ये देखो साइन थीटा का स्क्वायर है ना, साइन थीटा का स्क्वायर है ना, तो साइन थीटा की वैल्यू ये होती है, और स्क्वायर से जो रूट आने वाला था वो कट गया, इसीलिए लिखा नहीं, तो इसकी वैल्यू इतना लिख सकते हैं, लिख दिया। कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन समझ जाओगे, इजी हो जाएगा। अब देखो इस चीज को एज इट इज लिख दिया, इसको यहाँ लिख दिया, यानी इस पे कुछ नहीं है तो इसको भी स्क्वायर मान सकते हैं। वन का स्क्वायर क्या होगा, वन ही होगा, ठीक है। अब देखो one square minus cos square theta, ठीक है, ये चीज है। देखो ध्यान से देखना, यहाँ पे वन है ना और यहाँ माइनस है, ये इस पे भी है, ये इस पे भी है, मतलब ये है इसका, ठीक है। तो अलग अलग कर दिया, इन वन कॉस स्क्वायर दो है ना स्क्वायर, गाइस स्क्वायर है ना, देखो वन माइनस कॉस स्क्वायर है ना, one minus cos square as it is इधर भी आ गया, तो स्क्वायर है तो इसको दो बार नहीं लिखेंगे, एक बार इसके साथ इस चीज को इसके साथ लिख दिया और इस चीज को दो बार लिख दिया, समझ में आई। तो ये ये कट गया, ये भी स्क्वायर है ऊपर भी स्क्वायर है, तो इसको भी दो बार लिख दिया, इसको भी दो बार लिख दिया। लेकिन याद रखना ये माइनस पे होल स्क्वायर है, इस पे सिर्फ सिंगल पे स्क्वायर है, तो एक बार प्लस में आएगा एक बार माइनस में, समझ में आई। तो माइनस माइनस वाला कट गया, जो बचा है वो लिख दिया, ठीक है, जो बचा वो लिख दिया, यही है ना। अब देखो ध्यान से देखो, क्या यही आंसर है, क्या यही आंसर है, वही है ना, यानी आर एच एस प्रूफ हो गया हमारा, ठीक है। L H S is equal to R H S. अगर शायद ना दिखाई दे रहा हो तो मैं फिर से बता दूं, ये देखो one minus cos square theta है, one minus cos square theta है, दो बार लिख सकते हैं ना, होल स्क्वायर हो तो उस, ऐसे ही लिख दो, और जब पर्सनली स्क्वायर हो ना तो एक बार प्लस में एक बार नेगेटिव में लिखते हैं, और जब सेम है वो कट जाता है, अपॉन में हो तो कट जाता है, और बचेगा इतनी चीज तो उसको लिख दिया हमने, लिख दिया। अब देखो गाइस क्वेश्चन में क्या बोला था, इसकी वैल्यू इतनी आनी चाहिए, तो लास्टली आ तो गई, तो ये क्या लिखेंगे, हैंस प्रूफ एच पी सिलेंडर, ठीक है, एच पी सिलेंडर। देखो ये आ गया ना वापस, तो हैंस प्रूफ हो गया एच पी सिलेंडर, ठीक है। आगे चलेगा सेम अगला क्वेश्चन भी ऐसा ही है, दूसरा पार्ट, ठीक है। ये क्वेश्चन है हमारा, ये आना चाहिए, क्या करा हमने <clears throat> इन दोनों का एलसीएम ले लिया, ठीक है, इन दोनों का एलसीएम लिया, क्या हो गाइस, ये नंबर नहीं है कि हम आ, क्या होता है तीन और चार का एलसीएम लेते हैं बारह आता है, तीन में चार बार आता है, चार बार में आता है, फिर ये करते हैं ना, जो चीज करते हैं वही करना है। लेकिन यहाँ नंबर नहीं है तो दोनों को साथ में लिख लेंगे, मल्टीप्लाई हो रहा है ना, नंबर नहीं हो सकते तो सेम लिख लिया, ठीक है। इसमें घबराना नहीं है कि भिन्न और भिन्न घटा इसमें समझ में नहीं आता, एज इट इज लिख दिया दोनों को। अब देखो इसको नीचे वाले से डिवाइड करते हैं ना, तो करो तो इतना पार्ट इतने से कट गया, बचा क्या कॉस, कॉस को कॉस से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, दो बार एक को एक से करेंगे तो दो बचेगा। सेम इस पार्ट को इससे डिवाइड हो जाएगा, बचेगा ये, इसको इससे करेंगे तो ये भी दो बार स्क्वायर हो जाएगा। समझ, सेम नंबर है ना तो सेम जैसे स्क्वायर हो जाएगा। अब देखो इन ओपन कर देंगे, इसका होल स्क्वायर है ना, ए प्लस बी का होल स्क्वायर में ओपन कर दिया इसको, दिख रहा है, A square B square plus two A B, A की जगह वन था, बी की जगह ये, तो ओपन करने आता है तो कर लेना, ठीक है, नहीं तो बोल देना पर्सनली वीडियो, वो भी समझा दूंगा इस चीजों के लिए, ठीक है। अब देखो cos square plus sine square theta, cos square plus sine square theta is equal to में वन होता है, तो इन दोनों की वैल्यू वन हो गई और ये वन का वन ही रहेगा, वन का स्क्वायर, बाकी ये क्या बचा टू साइन, टू साइन बचा है, और ये वन वन टू हो गया, टू साइन हो गया, और नीचे वाली चीजें नीचे उतरती रहेगी, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं, जिसको सॉल्व करना है उसको करो, ठीक है। टू प्लस साइन हो गया, टू इसमें कॉमन ले लिया तो टू की जगह क्या बचा one plus sine theta, sine A, ठीक है, और नीचे वाला और नीचे रह जाएगा, तो नीचे वाली चीज ऊपर वाली चीजों से कट जाएगी, बचेगा क्या, टू कॉस ए, ठीक है। टू कॉस ए का मतलब क्या लिखते हैं, टू के नीचे कुछ नहीं है तो वन भी लिख सकते हैं, वापिस टू को एक से करेंगे टू और नीचे कॉस को, तो वापिस ये चीज हो जा रही है ना, इसीलिए हमने लिखा टू को अलग कॉस को एक। वन अपन कॉस ए क्या होता है, सेक, सेक होता है, सेक ए होता है, ठीक है। कैलकुलेशन तेज हो गई तो क्यों इतना ड्रामे करना, उसको समझाना है, ठीक है। टू सेक हो गया और टू सेक ही तो हमें चाहिए था, टू सेक ए, इसको सॉल्व करके तो क्या होगा, L H S is equal to R H S, hence proof, ठीक है, एच पी सिलेंडर, ठीक है, एच पी सिलेंडर मत बोलना, वो मैं ऐसे ही बोलता हूँ, ठीक है, हैंस प्रूफ, प्रूफ हो या प्रूफ हो, ठीक है, दोनों सही है, ठीक है। ओके गाइज, I think ये समझ में आएगा। नेक्स्ट पार्ट में हम इसके, इसमें दस पार्ट है, कोशिश करूंगा दसों पार्ट करवा दूं, वरना आप भी कोशिश करो, ठीक है, ऐसा जरूरी नहीं, प्रैक्टिस बनी रहेगी, ये सब चीज़ें कैलकुलेशन समझ में आनी चाहिए।